हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने YouTube channel LetsTalkWithAbhinav में। तो जैसा कि आप सबको पता है कि हम अपने चैनल पे जितने भी सेलेक्टेड लोग हैं उन सबका इंटरव्यू लेते रहते हैं। तो आज हमारे साथ है अमित। अमित बेसिकली अभी भुवनेश्वर ऑफिस में पोस्टेड है। ये 2018 बैच से Assistant Audit Officer हैं, 2016 बैच से ये ऑडिटर भी थे। और हम दोनों में एक चीज बहुत कॉमन है कि, अ, हम दोनों ही 2016 से ऑडिटर बने थे। हम दोनों की ट्रेनिंग मेरठ में साथ में हुई थी। Then to हाँ मेरठ में, सीडीए मेरठ में हमारी ट्रेनिंग साथ में हुई थी ऑडिटर की।
CDA Meerut में,
Then again हम 2018 से AAO बने हैं दोनों ही लोग, और दोनों की ट्रेनिंग अगेन हमारी यहाँ पे आरटीआई रांची में साथ में हो रही है।
साथ में।
तो आज हम जानेंगे इसके, इनके बारे में कि ये यहाँ तक कैसे पहुंचे हैं, क्या स्ट्रेटेजी थी इनकी। देन हम जानेंगे आज इनसे कि इन्होंने जो ऑडिटर, एज अ ऑडिटर इन्होंने 4 साल सर्विस दिया है, वहां पे क्या जॉब प्रोफाइल है, और बाद में हम AAO के बारे में जानेंगे और फिर दोनों को हम कंपेयर भी करेंगे। तो सबसे पहले thank you so much Amit, अपना कीमती समय देने के लिए।
Thank you, आपको भी।
बहुत लोगों को जरूरत होती है आप जैसे लोगों की कि बता सके कि कैसे आप लोगों ने यहाँ, आप यहाँ तक पहुंचे हो। तो बहुत डाउन टू अर्थ आदमी है, तो बहुत कुछ आप सीख पाओगे इनसे। तो पहले कुछ अपने बारे में बताइए व्यूअर्स को।
हाँ, मैं अगर बिगिन करूँ तो स्कूलिंग से बिगिन करता हूँ।
यस
तो पहले तो छठी सातवीं तक गांव के स्कूलों में पढ़ाई हुई, बट आफ्टरवर्ड्स हाँ I got into Sainik School Tilaiya and then वहाँ पे पढ़ाई ठीक ठाक होती है, but more than education what is the emphasis area is आपका को करिकुलर एक्टिविटीज़।
जी जी बिल्कुल, कैरी ऑन।
तो I have been national basketball player as well through school.
ओह that's awesome. ये बास्केटबॉल प्लेयर भी है नेशनल लेवल पे। और कॉलेजेस?
कॉलेज इसके बाद फर्दर मैंने बीच में एक दो साल के लिए जेई ट्रिपल ई का तैयारी किया था, बट बात नहीं बनी उधर।
तो फिर आप
तो फिर फर्दर मैंने ग्रेजुएशन किया दिल्ली यूनिवर्सिटी से, देशबंधु कॉलेज से, और स्विच किया all of a sudden JEE से आर्ट्स ले लिया, पॉलिटिकल साइंस।
आर्ट्स ले लिया। ये चीज भी कॉमन था हम दोनों में। We both are from Delhi universities. मैं कॉलेज अलग-अलग था, हम दोनों ने ही स्विच किया था।
हाँ, we didn't know each other while we were in Delhi University.
मैं कॉमर्स से arts.
<laughs> We got to know when we joined the training in CDA Meerut.
हम लोग बहुत दिनों से एक दूसरे को जानते हैं। CGL की तैयारी, सीजीएल 2018 तक की जर्नी बताइए आप, कहाँ से आप देते आ रहे हैं? आपने सीडीएस वगैरह भी दिया है,
हाँ, actually being from Sainik School Tilaiya, the, your background, you know, naturally gives you the impulse to go and join NDA uh, and Indian Armed Forces.
NDA और Indian army
So it was not my natural choice. It was kind of a, a push factor that, uh, that was imparted from the school.
school से जो मिला था,
तो और इसके बाद फिर उस दौरान एनडीए का पेपर दिया था, तो जितने बार भी दिया था हर बार एनडीए का पेपर मेरा निकला था रिटर्न। और हाँ, एसएसबी इंटरव्यू में नहीं हुआ।
सीडीएस में भी आपके साथ यही हुआ था।
फिर उसके बाद फर्दर ग्रेजुएशन के बाद C D S interview, F CAT, C D S at least चार से पाँच बार मैंने क्वालिफाई किया।
Oh, that's awesome.
uh, फिर thank you. F CAT inter F CAT का रिटन एग्ज़ाम भी लगभग चार पाँच बार क्वालिफाई किया। और सिवाय एक दफ़ा हर बार मैं कॉन्फ्रेंस स्टेज तक गया। कॉन्फ्रेंस स्टेज बोले तो fifth day of the S S B interview.
Okay.
Yeah, uh, that is the final day when uh, it is decided whether you are in or out.
तो आप एंड तक पहुँच के वापस आए हो।
हाँ।
ओके।
हाँ, बट ऑल्दो मैं ये नहीं बोलूँगा, उतना मेरा सीरियसनेस एक्चुअली था नहीं उधर, तो इसीलिए मैं भी, और I am not meant for that thing.
फिर तो अच्छा हुआ नहीं है, क्योंकि मैं मेरा मानना है कि इंडियन आर्म फोर्सेस में उन्हीं को जाना चाहिए जो बहुत ज्यादा सीरियस हो उसके लिए।
हाँ, वहाँ उनको ही जाना चाहिए,
कोई भी पहुँच जाएगा, हाँ, वो पैसा वो नौकरी नहीं है।
पैशन हो उनमें। हम्म, नौकरी नहीं है उसमें, थोड़ा ना पैशन चाहिए आपको।
एसएससी का कौन कौन सा एग्जाम दिया आपने?
आ, जब मैं उधर दिल्ली यूनिवर्सिटी ज्वाइन किया right after class twelfth, after giving one year drop out, ठीक है, एक साल और एक्स्ट्रा ले लिया था तैयारी करने के लिए जेई वगैरह का। तो उसमें जाते ही मुझे लगा कि मुझे ना अब कुछ ना जॉब साइड रिसर्च वगैरह कर लेना चाहिए, क्या क्या मेरे परव्यू में आते हैं जो मैं कर सकता हूँ, ठीक है, जो फ्यूचर में ताकि कॉम्प्लिकेशन ना हो कि पता चला कुछ हुआ नहीं, उधर से इधर स्विच किया। घर से भी थोड़ा प्रेशर होता है ना कि जेई का तैयारी कर रहा था, पॉलिटिकल साइंस ले लिया बंदा। <laughs> तो आ, फिर तो उस दौरान मैंने एसएससी के सारे एग्ज़ाम लगभग देने शुरू कर दिए थे। लाइक सीएचएसएल दिया था, रिटर्न निकल गया था, स्टेनोग्राफर दिया था, हो गया था। तो और even I had filled up the form of जो group X group Y air force के आते हैं ना, हाँ, though I didn't go for its written exam, I had filled up the form, ठीक है।
यस यस यस। हाँ हाँ,
तो उस दौरान फर्दर कोई तैयारी नहीं किया। स्टेनो में स्किल टेस्ट चाहिए होता है, तो स्किल टेस्ट कुछ किया नहीं एक्चुअली। उस समय ये रिटन एग्ज़ाम निकालने के बाद ना पापा के मन में थोड़ा कॉन्फिडेंस आ गया था कि कुछ क, कुछ कर लेगा।
कि बेटा कुछ कर लेगा अब।
तो ही ओनली सेड कि go for graduation and then after graduation whatever comes your way at graduate level, go for that exam. ठीक है, हिंदी में बोला था उन्होंने।
<laughs> हमारे पापा हिंदी में ही बोलते हैं।
हाँ।
तो बहुत भटके हो आप एक्चुअली, मैं बहुत गुमराह भी हुए अलग अलग राह पे, लेकिन एट द एंड आपको मंजिल मिल ही गई, यहीं आना था।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो वो अमिताभ बच्चन ने कहा था ना, गुमराह वो नहीं जो रास्ते में भटक गए, मंजिल तो उन्हें मिल ही जाएगी, भटक कर ही सही।
वाह।
गुमराह वो है जो घर से निकले ही नहीं।
हाँ,
आपको निकलना है और तैयारी स्टार्ट करना है।
स्टार्ट करना।
कैसे तैयारी करना चाहिए, अगर ब्रीफली अगर बताना हो कि एक जैसे आप बहुत मॉडेस्ट हो, बहुत ज्यादा, जैसे मैं आपको देख पा रहा हूँ और मैं जानता भी हूँ, तो हम लोग उनमें से नहीं है जो ब्रिलियंट रहे हैं हमेशा से, तो कैसे तैयारी करें कि
हम्म। No no, I will correct you at this point.
टेंथ तक मेरा बेस ठीक था।
ओ सॉरी, मुझे सब अपने जैसे दिखते हैं।
<laughs> बेस ठीक था इन द सेंस कि while I was studying in my village then I was not that good, ठीक ही ठाक करता था, बट हिंदी मीडियम में था तो वो कॉन्फिडेंस भी नहीं आता था।
<laughs>
But after I entered into Sainik school तो थोड़ा मेहनत भी किया था वहाँ, वहाँ वहाँ मैं बहुत एक्टिव रहता था पढ़ाई में भी, स्पोर्ट्स में भी, बहुत देर रहना, तो इसलिए हम्म, वहाँ बिल्ड किया।
ओके,
थोड़ा सा दिक्कत हुआ था इंग्लिश को बिल्ड करने में क्योंकि सारा all of a sudden English medium आ गया था। But once I started preparing for you know English तो rest of the subjects already automatically fall fell into the place, कि मतलब वो फिर समझ में आने लगे क्योंकि लैंग्वेज बैरियर था।
लैंग्वेज बैरियर था वो हिंदी टू इंग्लिश मीडियम में स्विच करने में।
हम्म, हाँ।
तो जो एसएससी की जो तैयारी करते हैं उनके लिए कैसे, अगर आप सब्जेक्ट वाइज मैथ्स की तैयारी कैसे करनी है,
अ,
आपने कैसे किया था?
इस मामले में मैं ये बोल सकता हूँ कि I made a mistake
okay
specially in the subject of maths, ठीक है, कि I should have joined any coaching, dedicated coaching, और I should have followed any mathematics tutor whoever was you know popular in the market.
okay, आपने कोचिंग नहीं किया था। ठीक,
तो वो उस दौरान मेरा जो बेस था ना टेंथ तक का, जो भी मैंने जिस तरह से भी पढ़ा था, एक कन्वेंशनल वे जो होता है, तो उस कन्वेंशनल वे को ही फॉलो किया था मैंने एसएससी में, जिसके वजह से, ये अच्छी बात नहीं है, जिसके वजह से मेरे मार्क्स हमेशा मैथ्स में ख़राब आए। मेरे अकॉर्डिंग वो अच्छे लग रहे थे कि अच्छा अस्सी क्वेश्चन बना दिए, एक सौ साठ मार्क्स आ गए, गुड, ठीक है। बट जब मैं लोगों का मार्क्स वहाँ देखता जो भी सेलेक्ट होके आए थे कि in maths they were scoring more than one seventy, one eighty, some some people even one ninety.
आपने रीजनिंग की तैयारी कैसे किया?
Reasoning previous year sets जो होते हैं ना एसएससी के जितने भी एग्जाम्स हैं उनके सारे प्रैक्टिस किए, और उस दौरान मुझे ऐसा नीड फील नहीं हुआ क्योंकि बैंकिंग होता तो थोड़ा सा ऑर्गेनाइज स्टडी करना पड़ता रीजनिंग के लिए, उस प्रैक्टिस सेट से हो गया, सफिशिएंट था।
सफिशिएंट है वो। और अगर किसी एक दो चैप्टर में डाउट है तो
हाँ, पर्टिकुलर किसी एक चैप्टर में डाउट है तो आप उस पर्टिकुलर चैप्टर को किसी बुक में जाके उसको आप अलग से देख लो, उसके थियरी पार्ट को भी देख सकते हो।
आपके साथ हुआ था ऐसा कुछ?
नहीं, मुझे तो ऐसा कभी नीड फील नहीं हुआ। कहीं कहीं वो एक आता था this is to this then this is to this, मतलब वो तो प्योरली रीजनिंग नहीं, मुझे लगता है वो नॉलेज टेस्ट है।
तो करते करते हो गया वो भी।
तो नहीं, उसके लिए थोड़ा बहुत मैंने ना अरिहंत का एक बुक था, उसमें इसका पूरा एक चैप्टर दिया हुआ था, उससे मैंने थोड़ा देखा था उस उससे रिलेटेड जितने भी चीज़ थी, बाकी और कुछ नहीं, बस प्रैक्टिस।
और जीके के लिए
जीके तो जीके यूपीएससी का तैयारी कर रहा था मैं उस दौरान, जब ये 2018 का सीजीएल दिया तो, और काफ़ी फ्लो में था, तो मुझे अलग से कुछ करना नहीं पड़ा। उस प्रिपरेशन से ही मेरा जीके में ठीक ठाक स्कोर आ गया। आई स्कोर्ड 38।
यूपीएससी की तैयारी आप करते थे, तो अगर कोई यूपीएससी की तैयारी नहीं कर रहा हो और उसको जीके की तैयारी करनी है तो आप क्या सजेस्ट करोगे?
हाँ हाँ, नो डाउट। फिर फिर तो आपको जो स्कोप है जीके का अभी थोड़ा बढ़ गया है, बट जो पुराना स्कोप था उसके लिए तो ल्यूसेंट स्टडी वाज सफिशिएंट।
हाँ, अभी भी एक्चुअली मुझे ऐसा लगता है कि बट ल्यूसेंट फैक्चुअल है, याद करना थोड़ा टफ हो जाता है।
हम्म, हाँ, अभी पहली बार ये एग्ज़ाम हो रहा है, तो हालाँकि जो प्री आया पैटर्न सेम था, तो उनके जीके का पैटर्न आगे भी सेम ही रहना चाहिए, अभी जो प्री हुआ।
जीके की जो तैयारी है ना, लोकेश जो हम में से ही हमारे यहाँ और उसने उसने ना जीके की स्ट्रेटेजी शेयर किया है, उसने हालाँकि चारों ही किया, आप जीके का देखना बहुत ही प्यारा तरीके से उसने बताया है।
हम्म हम्म
मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा, अदरवाइज आप स्ट्रेटेजी वीडियो में जाके देख सकते हो, बहुत प्यार से बताया, बहुत ही अच्छे तरीके से बताया है। मुझे लगा कि अगर मेरे को पहले कोई बताता ना तो मेरे भी तीस तीस चालीस चालीस नंबर आते, कहाँ मैं आठ दस नंबर ला के बैठा हुआ था।
हम्म
अब बात करते हैं, आपने एज अ ऑडिटर काफी टाइम जॉब किया है, तो किस टाइप का ये जॉब प्रोफाइल है, किस टाइप के स्टूडेंट्स को ऑप्ट करना चाहिए वो, और क्या पढ़ाई वढ़ाई के लिए टाइम मिल जाता है उसमें?
हम्म। सफिशिएंट टाइम मिलता है। आप अ, मैं डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट में ऑडिटर था, तो सीजीडीए के अंदर आता है वो, तो उसमें डेढ़ दो घंटे में मैं काम अपना फिनिश कर लेता था, ठीक है। और वो फिनिश होने के बाद ना आपके पास बाकी का टाइम है, as you want to utilize you can utilize, ठीक है।
तो मतलब इनफ टाइम मिल जाता है पढ़ने के लिए।
एनफ टाइम मिल जाता है। और इनफैक्ट अगर कुछ एक दो एग्जाम्पल वहाँ पे थे भी, those who had scored good marks, नहीं, they had scored good marks in SSC CGL and their rank was falling under this 800 900 something, but हाँ, but they हाँ they opted for CGD auditor with only view कि उनको टाइम मिलेगा, they were preparing for UPSC.
Cracked UPSC, okay, and still opted for. अगर आप यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हो फ्यूचर में ना, तो आप 2800 ग्रेड पे की ना कोई सी भी जॉब ले लो। 2800 ग्रेड पे की जॉब में क्या है ना, या 4200 के ग्रेड पे की जॉब में रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है, आपको सेक्शन नहीं देखना होता है, you are not the owner of the section, power वगैरह कुछ नहीं है अट्ठाईस सौ बयालीस सौ में।
नहीं है।
लेकिन अगर आप आईएएस की तैयारी कर रहे हो तो ये छोटे मोटे पावर वगैरह में जाना मत, पैसे वैसे में जाना मत। अगर आप डेडिकेटेड स्टडी करना चाहते हो, आपका बैकग्राउंड अच्छा है, money is not the matter. अगर इन फ्यूचर मान लो यूपीएससी नहीं भी कर पाते हो ना, किसी भी दिन जॉब डिपार्टमेंटल प्रमोशन लेकर ना ज्यादा टाइम नहीं लगता, आप इजीली छियालीस सौ ग्रेड पे अड़तालीस सौ ग्रेड पे चले जाओगे।
हाँ।
अगर आप यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हो तो जैसा कि मैंने कहा, आप तैयारी करो आराम से और ले लो अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की जॉब, आंख बंद करके अट्ठाईस सौ बयालीस सौ, छियालीस सौ अड़तालीस पे मत जाना। छियालीस सौ में भी चलो थोड़ी बहुत आ, मिल जाती है, अड़तालीस सौ की तो गलती से भी मत लेना।
हाँ, आप डबल ए ओ रह के आप अगर ये सोचोगे सीएजी में डबल ए ओ रह के कि वो वो कंफर्ट आप इंजॉय कर पाओ प्रिपरेशन कर, करते वक्त, जब यूपीएससी का प्रिपरेशन आप करना चाह रहे हो, जो एज ऑडिटर है वो नहीं मिल सकता है, क्योंकि यहाँ जो आपका ऑफिस आवर होगा ना नाइन टू सिक्स, आप स्पेशली फील्ड में अगर पोस्टेड है तो ठीक है, उस टाइम आप नहीं पढ़ पाओगे।
ऑडिटर में
हाँ, आपके बा, उसके बाद आपके इंडिविजुअल कैलिबर पे ये डिपेंड करता है।
हेडक्वार्टर में भी पोस्टिंग होगी तो तो बिल्कुल भी नहीं कर पाओगे, बिकॉज कि मैं हेडक्वार्टर में पोस्टेड था और मुझे पता है कि कितना काम होता है, काफ़ी काम होता है।
हम्म।
तो पढ़ाई के अलावा ऑफिस आवर्स के बाद आपका टाइम है, it's totally on your calibre how you approach it. But ऐसा नहीं है कि आप ऑफिस में बैठ के पढ़ पाओ, बिल्कुल नहीं पढ़ पाओगे। तो काम क्या है बेसिकली? अगर मैं डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट के बारे में बात करूं, बहुत बड़ा डिपार्टमेंट है, बहुत बड़ा डिपार्टमेंट है।
हम्म।
तो आपकी सीट का काम मुझे नहीं पता होगा, मेरी सीट का काम आपको नहीं पता, क्योंकि वो एक ऐसा है ना कि अगर आप एक एक महीने हर सेक्शन में रहते हो ना, आप आप रिटायर हो जाओगे, आप सौ साल में मर जाओगे, लेकिन हर सेक्शन में घूम नहीं पाओगे।
हम्म। हाँ, ये कहा जाता है कि उसका एरिया इतना वास्ट है कि टिल रिटायरमेंट मतलब you can never be sure of of being expert in that field.
इतना बड़ा ऑफिस है, इतना बड़ा ऑफिस है। आप क्या कर पाते करते थे?
मेरा बहुत ज़्यादा सेक्शन मुझे मिला नहीं। इनिशियली अलॉटमेंट सेक्शन था अकाउंट फाइव, तो उसमें अलॉटमेंट एंड एक्सपेंडिचर वही देखना होता था। ट्यूलिप हमारा पोर्टल है तो जिस पे कि हम अलॉटमेंट फीड करते हैं और उस पे ही एक्सपेंडिचर और अलॉटमेंट दोनों कॉलम सामने होते हैं, तो वो चेक करते हैं। And in case any unit is exceeding the expenditure over the allotment, then we were required to write to them, intimate them, uh, so that they don't uh, expend more.
Okay, double AO के जॉब प्रोफाइल के बारे में कुछ बताइए, किस टाइप का जॉब है? आप फील्ड में भी जा चुके हो, तो नॉर्मली अगर मैं ऐसे बात करूँ, एक क्वार्टर यानी तीन महीने में कितने दिन के लिए आप, जैसे अगर मैं सौ दिन के लिए बोलूँ तो सौ दिन में कितने दिन आप ऑडिट पे रहते हो?
हम्म। वैसे अगर देखा जाए तो, तो क्वार्टरली प्रोग्राम बनता है और पूरा प्रोग्राम आपका ऑडिट का ही प्रोग्राम होता है।
तो इट माइट बी पॉसिबल कि सौ के सौ दिन आप बाहर।
ऐसा, हाँ, आपका तीन महीने का जो प्रोग्राम बनेगा तो बीच बीच में आपको हेडक्वार्टर में कॉल बैक करते रहेंगे वो एक दो दिन तीन दिन के लिए, ठीक है। हमारे यहाँ जो प्रोग्राम बनता है जनरली ऐसा ही होता है, शायद ऐसा ही प्रोसेस होगा हर जगह, क्योंकि ये तो सेंट्रलाइज्ड एक वो स्कीम के तहत वो बनता है।
ये हर जगह का सेम प्रोसेस है।
तो अ, मतलब वही है, अ, आप अनऑफिशियली थोड़ा बहुत इधर उधर अगर कर लेते हो तो अलग बात है, नहीं तो हम्म।
वो तो देखो, मतलब आज कर भी रहे हो तो कल नहीं कर पाओगे, तो उस पर जाना बहुत सही नहीं होगा और वो एथिकल भी नहीं है।
हाँ। हम्म।
तो पावर है क्या जॉब में? बहुत लोग डबल ए में पावर की बात करते हैं, तो जब आप जाते हो ऑडिट करने के लिए तो क्या इज्जत वगैरह मिलती है? मैंने सुना काफी इज्जत मिलती है।
मिलती है, नो डाउट मिलती है, क्योंकि आप जाते हो वहाँ पे तो अ, उनके उनके तरफ से जिस तरह से आपको वेलकम करते हैं, अ, कहीं ना कहीं एक उनके मन में एक फियर फैक्टर थोड़ा रहता है, ठीक है।
डर, ऑब्वियस सी बात है, ऑडिट से कौन नहीं डरता है।
हाँ, वो फियर फैक्टर रहता है। एक दो केस तो मैंने तीन महीने के ऑडिट में ही देख लिया कि शुरू में जैसे कोई बंदा था वो ऐसा बोल गया कि I have faced lot of audit, ठीक है, but when the when he he got caught into something, there was some issue in his service book, तो उसके बाद फिर he was running here and there, ठीक है। So then he got to know that no no audit can do something, can if उसकी काफ़ी रिकवरी हो गई थी।
अच्छा,
He was getting more pay than he was entitled to, pay fixation में उसकी गड़बड़ी थी।
okay. जब आप कंपेयर करते हो ऑडिटर जॉब प्रोफाइल और डबल ए, आपने दोनों भी दोनों ही किया है, तो कैसे आप मतलब कि किसको ऑडिटर ऑप्ट करना चाहिए, किसको डबल ए? हालांकि हर auditor in future double A बनेगा ही बनेगा अगर वो एसएस का एग्जाम देता है तो।
हम्म।
किसको ऑडिटर ऑप्ट करना चाहिए, किसको डबल ए ऑप्ट करना चाहिए?
जो फर्दर प्रिपरेशन देख रहे हैं अपना यूपीएससी वगैरह का प्रिपरेशन वो देख रहे हैं, तो उनको ऑडिटर ही ऑप्ट करना चाहिए, क्योंकि ये टेम्पररी है आपका, इट्स ए टेम्पररी मेजर, ठीक है, और वहाँ भी स्कोप है आपका डबल ए बनने का डिपार्टमेंटल देकर।
यस,
तो इसीलिए इन केस अगर unfortunately you could not clear, तो आपके पास फिर भी वहाँ पे स्कोप है कि आप तुरंत वहाँ पे डिपार्टमेंटल देके डबल ए बन सकते हो।
डबल ए बन जाओगे आप।
तो that's why those who are preparing for UPSC, they should certainly opt for auditor, accountant and all.
So so, अब हम आते हैं इंग्लिश पे। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इंग्लिश के बारे में हम बाद में बात करेंगे। देखो, बाद में बात करने का मेन मेरा कारण क्या था कि इनका ना फ्यूचर में प्लान है कि आप इंग्लिश पढ़ाने वाले हो लाइव यूट्यूब के थ्रू,
प्लान कर रहा हूँ क्योंकि एक चीज़ यूपीएससी हुआ नहीं तो अब सोच रहा हूँ कि कुछ अलग जगह चैनलाइज करूँ अपने एनर्जी को।
मटेरियल बना रहे हैं ये। यस, देखो मेरा हमेशा मानना है कि if you are good in anything आप उसको प्रोवाइड करो।
हम्म
देखो हम लोग एक ऐसी जगह पे आ गए हैं कि लोग हमारी सुनेंगे, 200, 500, हज़ार लोग हैं जो सुनने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, तो आपको ये करना चाहिए बिकॉज कि देयर आर सम पीपल जो एक्चुअली में ना कोचिंग नहीं ले पाते, और कोचिंग अगर आप प्रोफेशनली कोचिंग टीचर बन जाओगे ना तो आप फिर बच्चों को भड़काओगे, फिर आप सही से गाइड नहीं कर पाते हो।
हम्म
There are very few teachers जो ना बहुत अच्छे से गाइड कर पाते हैं, वो कोर्स बेचने में रहते हैं। लेकिन जब मैं या आपके जैसे लोग जिनका मेन मोटिव ये नहीं है, उनका मेन मोटिव सिर्फ पढ़ाना है, we are teaching just because कि we are passionate about our, basically we are passionate about teaching, इसीलिए हम पढ़ा रहे हैं।
मनी मोटिव हो जाता है वहाँ पे। हम्म या या
तो क्या प्लान है आपका और कब से क्या स्टार्ट सोचा है, कब से स्टार्ट करने वाले हो?
Actually, I hold an experience of one year, 10 months teaching in English. I used to teach uh, English to my hometown boys. Uh, after graduation, actually, I had shifted to my hometown, and there I thought I should take at least one or two classes because I had 24 hours and uh, there were no classes, no, no university classes and all.
okay.
So um, that experience was very fulfilling for me.
तो कैसे आप तैयारी करवाओगे और कैसे लोगों को तैयारी करना चाहिए बच्चों को, अगर आप उसके बारे में कुछ बता पाओ।
Uh,
जब भी ये चैनल बनाएंगे, जब भी ये स्टार्ट करेंगे, I will be the first one.
हो सकता है हम आपके साथ ही जुड़ जाएं।
ठीक है, हाँ वो तो बेस्ट रहेगा मेरे लिए। ये जिस दिन भी स्टार्ट करेंगे तो मैं पहला आदमी रहूंगा जो आपको इन्फॉर्म करेगा इनके बारे में। और मैं कह सकता हूं कि जो पहला बैच जब भी ये बनाएंगे ना, फ्री ऑफ कॉस्ट बनाएंगे। जब भी क्या ये आगे भी इन फ्यूचर अनलेस अनटिल की ये जॉब छोड़े, इनको फ्री में ही पढ़ाना है, जस्ट लाइक मी।
हम्म।
ठीक है, और मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा कि कब से करने वाले हैं। तो अ, कैसे करना चाहिए इंग्लिश की तैयारी?
एक्चुअली जिस मेथड से कोचिंग में बताया जाता है, कुछ क्लासेस मैंने ऐसे किए थे, दस पंद्रह क्लासेस, ठीक है, तो अ, मैंने पाया कि वहाँ पे एक मगिंग अप सिस्टम थोड़ा ज़्यादा है, ठीक है। वो आपको सेंटेंस लिखेंगे, एरर बता देंगे, बट उसके पीछे का ना रीज़न बहुत कम जगहों पे मैंने कवर होता हुआ देखा है। एक लॉजिकल कनेक्ट जो होता है ना, वो बहुत कम जगहों पे मैंने कवर होते हुए देखा है, ठीक है। तो मेरा मानना है कि पहले तो आप एक जो जो भी स्टूडेंट है, ठीक है, पहले आप उस स्टूडेंट का लॉट जो है उसके कैलिबर को पहले आप अच्छे से जान लीजिए, क्योंकि स्ट्रेटजी उसके अकॉर्डिंग फॉर्म होता है। जहाँ मैं पढ़ाता था वहाँ बच्चे ऐसे भी थे जो हमेशा हिंदी मीडियम में रहे और इंग्लिश से वो डरते थे। हाँ, एसएससी, जीडी और सीएचएसएल में कुछ लड़के वहाँ से क्रैक भी किए थे, उनका कुछ मार्क्स से मेरिट में रह जाता था। उनका इशू यही रहता था कि इंग्लिश की वजह से मार खा जाते हैं।
इंग्लिश में, हाँ।
तो वहाँ जो मैंने देखा कि उनको बहुत बेसिक से ले जाना पड़ता है। आप जो डायरेक्ट क्लासरूम में आके और सेंटेंस लिख के एरर बताने लग जाते हो, ठीक है, तो वो फिर वो उसके लिए है जो कि एक ऑलरेडी एक लेवल को अचीव किए हुए है, तो वो कैच करेगा बहुत इजीली, सारी चीज़ों को कैच करेगा।
वो दिक्कत है।
But for those who have been very weak and their basis basis have been very weak since childhood, they have never been in English medium, तो उनके लिए एक थोड़ा अलग स्ट्रैटेजी रखना चाहिए। अब मेरा स्ट्रैटेजी जो वहाँ पे मैं फॉलो करता था, ठीक है, वहाँ मैं सबसे पहले उनको जो मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी था, क्योंकि at one point of time I was very weak in English, weak in the sense while I entered into Sainik School, तो बहुत मेहनत किया था मैंने उस पर, ठीक है।
हमने बताया आपने English, Hindi to इंग्लिश।
And then after my English score used to be among the toppers in Sainik School also, ठीक है, जहाँ पे बहुत सारे बच्चे अच्छे अच्छे कॉन्वेंट स्कूल से आते हैं। तो वहाँ मैंने जो शुरुआत की थी ना कि सबसे पहले तो जो ट्रांसलेशन वाला पार्ट है ना, उसको तो पहले मजबूत कर लो। ट्रांसलेशन का अंडरस्टैंडिंग अच्छे से होना चाहिए। आपको कोई भी सेंटेंस अगर आपके दिमाग में सपोज आता है एक हिंदी सेंटेंस, तो आपके मन में तुरंत उसका ट्रांसलेशन चलना चाहिए, ठीक है। वो आएगा कैसे कि आप पहले, हमारे टाइम पे एक न्यू मॉडल ट्रांसलेशन और जूनियर इंग्लिश ट्रांसलेशन ये आते थे, Hindi to English, English to Hindi translate करने के लिए पूरा बुक होता था, ठीक है।
किताबें।
वो वो मैंने पूरा किया पहले, उसके नीचे वोकैब भी प्रिपेयर होते जाते हैं। ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ में आपका वोकैब का बेस होना बहुत ज़रूरी है। और वोकैब का बेस सिर्फ आप मगअप कर लो, आ, वो बाद में एग्जाम पर्सपेक्टिव से कर सकते हैं प्रीवियस ईयर वोकैब जैसे।
लेकिन फिर इन फ्यूचर वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प नहीं करने वाली है जब आप इसमें आ जाते हो तो।
हाँ, वो वो हेल्पफुल इतना ज़्यादा आपका ड्राफ्टिंग स्किल जो आपका बन, बनता है ना, वो ड्राफ्टिंग स्किल उससे नहीं आएगा। आप एग्ज़ाम शायद कुछ साउंड स्कोर कर लो, बहुत अच्छा भी स्कोर तो कर पाना मुश्किल है उस हिसाब से।
हालांकि प्राइमरी टारगेट आपका यही होना चाहिए कि कैसे आपको स्कोर करना है फिलहाल।
हाँ,
ड्राफ्टिंग तो चलो बाद में भी सीख लेंगे,
नहीं नहीं, कहने का मतलब ये है कि कि उस उस दौरान तो ऑब्वियसली जब आप वो तैयारी कर रहे हो तो नो डाउट आपका मेन गोल होना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कैसे करें, ठीक है।
अब तो टीयर थ्री भी नहीं है। सीखना, हाँ सीखना भी और स्कोर भी करना।
बट बट अगर उस चीज़ को आप राइट फ्रॉम द बिगनिंग अगर एक राइट स्ट्रैटेजी के साथ लेके चलते हो तो क्या हर्ज है उसमें, कोई हर्ज नहीं है। गिवन कि आपके पास ना सिर्फ दो महीने ही नहीं हो, आप प्रिपरेशन के लिए आठ महीने दस महीने दे रहे हो, तो आप उस आठ दस महीने में वो राइट स्ट्रेटजी, एक साल मान लो हार्डली, उस राइट स्ट्रेटजी से आप पूरा तैयार कर सकते हो। मुझे अपना एक्सपीरियंस पता है, while I was in class seventh और एट्थ, तो आप इस लेवल पे तो आपका लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग और भी अच्छा होता है। तो जब कोई बंदा एक सेवेंथ एट्थ में, ठीक है, जो who hails from complete Hindi background, ठीक है, and he prepares the whole English. In fact उसके बाद मैंने इंग्लिश कभी नहीं पढ़ा। uh, थोड़ा प्रिपरेशन, हाँ थोड़ा प्रिपरेशन के दौरान ब्रशअप किया था, ठीक है, उसके बाद बहुत ज़्यादा मुझे पढ़ने का ज़रूरत, तो उस दौरान ही मैंने इतना स्ट्रॉन्ग कर लिया था कि मुझे लगा कि वो स्ट्रेटजी काफ़ी वर्क किया मेरे रिस्पेक्ट में, और ऐसे सारे लोगों के रिस्पेक्ट में ये वर्क करेगा।
और आज भी आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी है।
फिर
कोई बुक अगर आपको ग्रामर के लिए सजेस्ट करना हो?
ग्रामर के लिए वैसे तो काफ़ी सारे बुक्स हैं और कोई भी बुक वैसे बुरा तो नहीं है, बट एक नीतू मैडम का वॉल्यूम वन था, वो मुझे बहुत सिंप्लीफाइड लगा था, प्लिंथ टू पैरामाउंट।
प्लिंथ टू पैरामाउंट, हर कोई आके बताता है वो बुक बहुत प्यारी बुक है वोकैब के लिए।
हाँ, बहुत सिंप्लीफाइड था क्योंकि, हाँ क्योंकि वो, और अदर देन दैट मतलब उसके साथ मैंने बस एस पी बख्शी को साथ में सेम चैप्टर को साथ साथ में देखता था। इसका वो चैप्टर उठाया, एस पी बख्शी में कुछ एक्स्ट्रा है क्या, ठीक है, वो साथ साथ में देखते हुए आगे बढ़ता था।
और वोकैब के लिए कोई बुक आपने पढ़ी हो?
वोकैब के लिए तो मैंने पूरा नॉर्मन लेविस पढ़ा था।
नॉर्मन लुइस,
मतलब ऐसे मेरा पहले से भी वोकैब ठीक ठाक ही था, बट स्टिल मुझे लगा कि वोकैब के लिए अब एक्स्ट्रा कुछ करूँ, क्या करूँ, तो काफ़ी रिकमेंडेड बुक है
Word power made easy.
Word power made made easy, तो नॉर्मन लेविस का। उसमें मतलब वो बुक ऐसा है कि पढ़ने में मज़ा भी आएगा आपको, मतलब सिर्फ ऐसा नहीं है कि रट रहे हैं, जैसे एक वोकैब का लिस्ट होता है ना, कलेक्शन ऑफ वो, वो वोकैबुलरी आप रट रहे हैं, मग्गा कर रहे हैं, दिमाग से इधर गायब हो जा रहा है, उधर गायब हो जा रहा है। वहाँ पे ना एक, एक नैरेटिव दिया रहता है वर्ड के पीछे, ठीक है, कुछ नैरेटिव रहेंगे और कुछ रूट वर्ड्स होते हैं, उस रूट से बहुत सारे वर्ड का मीनिंग तो आप ना अगर प्रॉपर रूट को पकड़ के चल रहे हो, बहुत सारे वर्ड का मीनिंग आप गेस कर पाओगे, मतलब एग्जैक्ट तो नहीं बोलेंगे hundred percent, but S S C C G L exam या किसी भी एग्जाम का जो स्कोप है ना, चार ऑप्शन दिए रहते हैं, ठीक है, तो आप बहुत क्लोजली गेस कर पाओगे कि इसका ये मीनिंग होने का संभावना है।
Okay, उसी से निकल जाता है।
सपोज एक एग्जांपल देता हूँ, ई यू जो वर्ड यूज होता है ना, ई यू समथिंग गुड के लिए यूज होता है, जैसे यूफोरिया, ठीक है, तो यूफोरिया हैप्पीनेस होता है, हाँ, यूलॉजी तारीफ, logy is saying something, eulogy good, good saying मतलब किसी की प्रेज, तारीफ।
ओके, यूलोजी, तारीफ करना। यूरोपियन में क्यों है यू?
हम्म।
मेरे को तो बड़ा नेगेटिव सा लगता है।
That's not a word.
<laughs> वो वर्ड नहीं है एक्चुअली में।
It's a name.
तो
और मे बी यूरोपियन अपने आप को ना सुपीरियर मानते थे, तो दैट्स वाई।
सुपीरियर मानते हैं हम लोग इसे। अरे मानने दो भैया, भारत हैं हम, सबसे सबसे बड़ा आगे तो इंडियन ही है, ये मान के चलना है अपने को।
हम्म, हम्म, हाँ,
तो thank you so much Amit भाई साहब, आपने इतना टाइम निकाला हमारे लिए और बहुत प्यार से आपने हर क्वेश्चन का आंसर दिया है और बहुत ही पेशेंस के साथ। आप सुनो इन्हें, देखो इन्होंने कैसे फॉलो किया है।
थैंक यू।
और तो आज हमारे साथ थे अमित भाई और इन्होंने काफ़ी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया। आई होप इन्होंने इन डिटेल आपको बता दिया कि कैसे इन्होंने तैयारी किया है और कैसे आपको तैयारी करनी है। तो इस सेशन में इतना ही था। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन छूट गया है तो आप पूछ लेना नीचे कमेंट बॉक्स में, अमित खुद आपको जवाब दे देंगे हर एक क्वेश्चन का। और अगर आप इस चैनल पर बिल्कुल नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने ऐसे दोस्तों से शेयर कर देना जो एसएससी या फिर कोई भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना, कर रहा हो अभी। तो आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए कीप स्टडी।